जय हिंद दोस्तों, आप सभी का FD CLASSES में स्वागत है। आज हम छत्तीसगढ़िया ओलंपिक से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना है, साथ ही बेल आइकन को भी दबाना है जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2022-23 की शुरुआत कब से किया गया था? तो इनका सही आंसर होगा 6 अक्टूबर 2022 से छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2022-23 की शुरुआत की गई थी। याद रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि छत्तीसगढ़ में पहली बार छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 6 अक्टूबर से ही शुरू किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 की शुरुआत कब से की गई है? तो इनका सही आंसर होगा 17 जुलाई 2023 को छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 की शुरुआत की गई है। इसमें याद रखेंगे हरेली त्यौहार के दिन से छत्तीसगढ़िया ओलंपिक की शुरुआत की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में इस बार कितने खेलों को शामिल किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा इस बार 16 प्रकार के खेलों को शामिल किया गया है। याद रखेंगे पिछले बार 14 प्रकार के खेलों को शामिल किया गया था, इस बार दो प्रकार के खेल को शामिल किया गया है जिसमें रस्सी कूद को याद रखना है और दूसरा है इसमें कुश्ती को। कुश्ती और रस्सी कूद को इस बार शामिल किया गया है, इसलिए 14 से 16 हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2022-23 में छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का थीम क्या था? तो इनका सही आंसर होगा वर्ष 2022-23 में छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का थीम खेलबो जीतबो गढ़बो छत्तीसगढ़ का थीम था। इस बार का थीम अभी लॉन्च नहीं किया है, इसमें याद रखेंगे इस बार का छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का शुभंकर याद रखेंगे। शुभंकर में इस बार बछरू को बनाया गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखेंगे बछरू को इस बार का शुभंकर बनाया गया है। और 2022-23 में शुभंकर याद रखेंगे पहाड़ी मैना को पिछले बार छत्तीसगढ़ का शुभंकर बनाया गया था, मतलब छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का शुभंकर बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ओलंपिक के आयोजन कितने स्तर पर किया जा रहा है? तो इनका सही आंसर होगा ओलंपिक का आयोजन 6 स्तरों में किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कितने युवा मितान क्लब को मिलाकर एक जोन बनाया गया है? तो इनका सही आंसर होगा 8 राजीव गांधी युवा मितान क्लब को मिलाकर एक जोन बनाया गया है। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में एकल श्रेणी में शामिल है? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में इस बार एकल श्रेणी में फुगड़ी खेल को शामिल किया गया है। इसमें पिट्ठुल, खो खो, कबड्डी को दलीय श्रेणी में शामिल किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कितने खेल विधाओं में खेला जा रहा है? तो इनका सही आंसर होगा इसे एकल श्रेणी और दलीय श्रेणी में खेला जा रहा है। तो इनका सही आंसर क्या होगा? ए और बी दोनों हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दली श्रेणी में शामिल नहीं है तो इनका सही आंसर होगा दली श्रेणी में शामिल नहीं है तो इनका सही आंसर गेड़ी खेल शामिल हो जाएगा। इसमें दली श्रेणी में गिल्ली डंडा, संखली और लंगड़ी दौड़ को शामिल किया गया है। दली श्रेणी में और एकल श्रेणी में गेड़ी दौड़ को शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पिट्ठुल प्रतिस्पर्धा के संबंध में क्या सत्य है? तो इनका सही आंसर आपको इस कथन को पढ़ के बताना है, जिसमें पहला कथन देखिए, एकल श्रेणी में शामिल किया गया है पिट्ठुल खेल को। दूसरा कथन है दली व एकल श्रेणी में शामिल किया गया है पिट्ठुल खेल को। तो इनका सही आंसर आपको इस ऑप्शन को देखकर चुनना है। तो इसमें सही आंसर देखिए, केवल एक कथन सत्य है, पिट्ठुल खेल को एकल श्रेणी में शामिल किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फुगड़ी के मैदान को कहते हैं तो इनका सही आंसर होगा फुगड़ी के मैदान को बलम घेरा कहा जाता है। याद रखेंगे दोस्तों, पिछले बार इसमें क्वेश्चन बने हुए थे, फुगड़ी के मैदान को बलम घेरा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तर्री, तरियागढ़ और तुक्कालंग गाजन आदि के खेल मैदान किस खेल से संबंधित है? तो इनका सही आंसर होगा पिट्ठू खेल से संबंधित है। तरी, तुरियागढ़, तुक्कालंग, गाजन आदि खेल मैदान पिट्ठू से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रस्सी कस्सी खेल में खिलाड़ी की संख्या निर्धारित है तो इनका सही आंसर होगा रस्सी कस्सी खेल में नौ खिलाड़ी निर्धारित हैं। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गिल्ली डंडा खेल में निर्णायक को कहा जाता है तो इनका सही आंसर होगा गिल्ली डंडा खेल में निर्णायक को सुरिसिया कहा जाता है। याद रखेंगे दोस्तों, इससे क्वेश्चन एग्जाम में बनाए हुए थे। अब अगला क्वेश्चन देखिए, 2022-23 में प्रथम चरण कब से कब तक हुआ है? तो इनका सही आंसर होगा 2022-23 में प्रथम चरण, जिसमें इसमें राजीव गांधी युवा मितान क्लब में 6 से 11 अक्टूबर 2022 से किया गया है। याद रखेंगे, वर्ष 2022-23 में प्रथम चरण 6 से 11 अक्टूबर 2022 तक किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में कितने आयु वर्ग में बांटा है? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़िया ओलंपिक को तीन आयु वर्ग में बांटा गया है, जिसमें प्रथम है 18 वर्ष तक, दूसरा है 18 वर्ष से अधिक और 40 वर्ष तक रखा गया है। इसके बाद है तीसरा 40 वर्ष से अधिक जो जितने भी युवा वर्ग के हैं उसे शामिल किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आयोजन का दायित्व किस विभाग को दिया गया है? तो इनका सही आंसर होगा आयोजन का दायित्व पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग और नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग को दिया गया है। तो इनका सही आंसर ए और बी, माफ कीजिएगा, इसका सही आंसर बी एवं सी हो जाएगा। इसमें याद रखेंगे ग्रामीण क्षेत्र में पंचायत एवं ग्रामीण विकास विभाग को दिया गया है और नगरीय क्षेत्र में नगरीय प्रशासन एवं विकास विभाग को दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खो खो में खिलाड़ियों की कुल संख्या होनी चाहिए तो इनका सही आंसर होगा खो खो में कुल खिलाड़ियों की संख्या, इसमें कुल खिलाड़ी की संख्या पूछा है तो इनका सही आंसर होगा बारह खिलाड़ी संख्या होती है खो खो में। याद रखेंगे बारह खिलाड़ी होते हैं। अगर बात की जाए मैदान के अंदर नौ नौ खिलाड़ी होते हैं, इस पार नौ खिलाड़ी और इस पार भी नौ खिलाड़ी होते हैं। इस खेल में कुल बारह खिलाड़ी इसलिए रखा गया है, यदि किसी खिलाड़ी को चोट लग जाता है तो इनमें से एक खिलाड़ी को खिलाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गिल्ली डंडा खेल में डंडा की लंबाई निर्धारित किया गया है तो इनका सही आंसर होगा गिल्ली डंडा खेल में डंडा की लंबाई निर्धारित किया गया है तो इनका सही आंसर 80 सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गिल्ली की लंबाई निर्धारित किया गया है तो इनका सही आंसर होगा गिल्ली की लंबाई निर्धारित किया गया है दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2023-24 में राज्य स्तर में कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा राज्य स्तर में 25 सितंबर से 27 सितंबर 2023 तक वर्ष 2023-24 में राज्य स्तर में आयोजित किया जाएगा। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। पिछले साल छत्तीसगढ़िया ओलंपिक 2022-23 में राज्य स्तर में 28 दिसंबर से 28 दिसंबर 2022 से 6 जनवरी 2023 तक आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में इस साल एकल श्रेणी खेल में कितने खेल को रखा गया है? तो इनका सही आंसर होगा आठ खेल को एकल श्रेणी में रखा गया है। छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में दलीय श्रेणी में गिल्ली डंडा, पिट्ठूल, संखली, लंगड़ी दौड़, कबड्डी, खो खो, रस्सी कस्सी और बांटी जैसे खेल को शामिल किए गए हैं। वहीं एकल श्रेणी की खेल विधा में बिल्लस, फुगड़ी, गेड़ी दौड़, भंवरा, सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, रस्सी कूद और कुश्ती जैसे खेल को शामिल किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस वर्ष छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में राज्य स्तर पर प्रथम स्थान पर आने वाले खिलाड़ी को कितने रुपए की पुरस्कार राशि दिया जाएगा? तो इनका सही आंसर होगा पाँच हज़ार की पुरस्कार राशि और प्रमाण पत्र के रूप में दिया जाएगा। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। राज्य स्तर में प्रथम आने पर पाँच हज़ार दिया जाएगा और द्वितीय आने पर पैंतालीस सौ, तृतीय स्थान आने पर राज्य स्तर में चार हज़ार रुपये दिया जाएगा। चलिए याद रखेंगे, राज्य स्तर में ओलंपिक के अंतिम आयोजन में प्रथम आने वाले प्रतिभागी को पाँच हज़ार रुपये, द्वितीय आने वाले को पैंतालीस सौ रुपये और तीसरे स्थान पर आने वाले खिलाड़ी को चार हज़ार रुपये की राशि और प्रमाण पत्र के साथ दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट भी करना है कि इनका नेक्स्ट पार्ट कब लाना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।